नमस्कार। आगे हम लोग हाइपोप्रोलिफरेटिव डिसऑर्डर्स के एक एक कारणों के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे ही, लेकिन थोड़ा सा इसको वन बाय वन एक आउटलाइन समझने की कोशिश करेंगे, इसके बारे में थोड़ी सी बात करेंगे। तो देखिए, iron deficiency anemia यह भी एक कारण है हाइपोप्रोलिफरेशन के लिए, हाइपोप्रोलिफरेटिव डिसऑर्डर्स के लिए। यहां तक कि यह most common cause of microcytic hypochromic anaemia का ये एक बहुत बड़ा कारण होता है। आप जानते हैं हमारे जैसे डेवलपिंग कंट्रीज में जहां पर आयरन का सप्लीमेंट्स देना पड़ता है, क्योंकि ये एक बड़ा कारण है माइक्रोसिटिक हाइपोक्रोमिक anemia का। इसके क्लिनिकल फीचर्स क्या मिलेंगे? तो मैंने आपको बताया ना, क्लिनिकल फीचर्स इस बात पर तय नहीं होता है कि हीमोग्लोबिन कम हो जाए, क्योंकि हीमोग्लोबिन का level age wise, situation wise, sex wise, pregnancy wise अलग अलग लेवल तक तय होती हैं। जैसे हम pathology में जो डेफिनेशन कहते हैं हीमोग्लोबिन का लेवल कम होना, आरबीसी का लेवल कम होना, उसकी बजाय अभी आपने देखा ना WHO ने कहा, मेडिसिन में कहा कि ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी का कम होना, जो फिजियोलॉजिकल नीड्स को पूरा ना कर सके, ऐसे मामलों में हम anemia की स्टेट मानते हैं। आप जानते भी हैं हीमोग्लोबिन, आयरन या फिर उसके भीतर के स्ट्रक्चर, साइटोस्केलेटन, फिर आ, उसको प्रॉपर मैच्योर होने के लिए विटामिन बी ट्वेल्व, फॉलिक एसिड की आवश्यकता, ये सारी चीजें मिल करके पूरा का पूरा पिक्चर तैयार करती हैं। इसके बारे में हमें आगे डिटेल में चर्चा करना है। अब सवाल यह भी उठता है कि हमारी बॉडी में कितना जब हीमोग्लोबिन का लेवल कितने से कम हो जाता है आमतौर पर, तो हमें क्लिनिकल फीचर्स मिलने लगते हैं, ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी प्रभावित होने लगती है। तो याद रखना है, जब कभी भी एक सामान्य इंडियन में एट ग्राम पर डेसीलीटर से कम जब होने लगता है हीमोग्लोबिन का लेवल, तो फिर फटीग, मैलेज जैसे फीचर्स आने शुरू हो जाते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि iron deficiency होने पर ये सारे फीचर्स एट ग्राम पर डेसीलीटर से जब नीचे हो जाता है तो फिर ये फीचर्स मिलने लगते हैं। और फीचर्स जब आ गए तो अपने आप समझ में आ गया कि जो हमारी बॉडी की रिक्वायरमेंट है वो पूरी नहीं हो पा रही है। एक बात और भी याद रखना है कि तमाम ऐसे मामले भी देखे गए हैं जिसमें पेशेंट एट, जो अभी हमने आपसे कहा ना, एट ग्राम पर डेसीलीटर से कम होने पर फटीग, मैलेज या फिर जो टायर्डनेस की जो क्लिनिकल फीचर्स के साथ पेशेंट आते हैं, यह बात कई बार ऐसा भी होता है कि हीमोग्लोबिन का लेवल इससे भी कम हो जाता है, फिर भी हमें कोई बहुत ज्यादा symptoms नहीं मिलते हैं। ऐसा कब होगा? ऐसा मेगालोब्लास्टिक anemia के मामलों में होता है। आयरन की जब डिफिशियंसी होती है तो बल्कि symptoms ये जितने भी आप देख रहे हैं ये symptoms जल्दी आने शुरू हो जाते हैं, जबकि मेगालोब्लास्टिक anemia जैसे मामलों में आगे हम डिस्कस करेंगे, ये फीचर्स जब बहुत ज्यादा कम हो जाता है तब डेवलप होता है। इवन टू टू थ्री ग्राम पर डेसीलीटर से भी जब कम हीमोग्लोबिन या इवन थ्री फोर के आसपास जब हीमोग्लोबिन गिर जाता है, तब मेगालोब्लास्टिक एनीमिया के मामलों में पता चल पाता है, जबकि IRONDEFICIENCYANEMIA में हीमोग्लोबिन का लेवल कम हो, एट के आसपास होता है, तभी symptoms आने शुरू हो जाते हैं। अब कोई आयरन डिफिशियंसी का मामला आपको लग रहा है हीमो, तो कैसे आप पता करेंगे? तो आप जानते ही हैं कि ऐसे मामलों में हीमोग्लोबिन का लेवल आपने चेक किया, ठीक बात है। इसके अलावा कुछ और भी लैब इन्वेस्टिगेशंस जो हमारे लिए मायने रखते हैं, जो इस बात को प्रूव करेंगे कि आयरन की ही सिर्फ कमी है, उसको भी हमें देखना होगा। आरबीसी के इंडिसेस को देखना होगा और जब ये पता चल जाएगा तो उसके बाद treatment के ऑप्शंस पर भी बात करनी होगी। लैब के इन्वेस्टिगेशंस में क्या-क्या चीजें मिलेंगी उसको तो हम डिस्कस करेंगे ही, लेकिन इन सारी चीजों के थोड़ा सा बैकग्राउंड में चलते हैं। जैसे आयरन की जब डिफिशियंसी होती है तो किस तरीके से स्टेजेस वाइज प्रेजेंटेशन मिलेगा, तो इसको हम दिखाने का प्रयास करेंगे कि शुरुआती दौर में प्री लैटेंट आयरन जब डिफिशियंसी होती है तो ऐसे मामलों में ब्लड में हीमोग्लोबिन का लेवल मेंटेन रहता है, लेकिन स्टोरेज जो है, स्टोर्ड जो नॉर्मली आपको इसको इस तरीके से समझें कि ये हमारे घर की कहानियों के तरीके से हैं। जैसे हमारे घरों में जो मंथली सबसे पहले अगर दिक्कत आती है तो मंथ का जो खर्चा है वो तो चलता रहता है, लेकिन बैंक बैलेंस जो स्टोरेज फॉर्म के रूप में रहता है वो कम होने लगता है। तो घर के खर्चों पे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन धीरे धीरे बैंक से पैसे आने कम हो गए, तो यानी डिप्लेशन ऑफ स्टोरेज आयरन, चाहे वो लीवर में हो, बोन मैरो में हो या मसल्स में, उसका लेवल कम होता है, लेकिन ब्लड में अभी भी हीमोग्लोबिन मेंटेन्ड है। तो इसका पता कैसे चलेगा? सबसे पहले सीरम फेरिटिन का लेवल गिरना शुरू हो जाता है। जब स्टोरेज वाले फॉर्म अब नहीं रह गए तो उसके बाद ये देखा जाएगा कि जो एब्जॉर्प्शन होना चाहिए ताकि हम यहां पर पूरा का पूरा लेवल मेंटेन कर सके, इसलिए एब्जॉर्प्शन अच्छे से हो जाए ऐसी कोशिश की जाती है। लेकिन चूंकि अब आयरन की डिफिशियंसी है, आयरन की डिफिशियंसी है, आ ही नहीं पा रहा है जितनी चाहिए, तो इसके कारण ट्रांसपोर्ट आयरन का पूल कम हो जाएगा, यानी सीरम में जो आयरन एब्जॉर्ब होकर के पहुंच रहे थे उनका लेवल कम हो जाएगा, लेकिन अभी भी हीमोग्लोबिन का लेवल मेंटेन्ड है। बात समझ में आ रहा है? तो ऐसे कंडीशन में क्या होगा, जो एब्जॉर्ब होकर के आयरन ड्यूडेनम के लेवल पर पहुंच रहा था, वहां से एब्जॉर्ब हो रहा था, वही नहीं आ रहा है क्योंकि आयरन की कमी है, तो वहां से नहीं आ रहा है। लेकिन कोशिश हमारे बॉडी की है कि उसको ज्यादा से ज्यादा जितना भी है उसको पकड़ लिया जाए, इसलिए टोटल आयरन बाइंडिंग कैपेसिटी या ट्रांसफेरिन का लेवल बढ़ा हुआ होता है। तो इस तरीके से अब आप क्या देखें, फेरिटिन का लेवल घटा हुआ है और ज्यादा सीवियर हुआ तो आपको ट्रांसफेरिन का लेवल या टीआईबीसी का लेवल बढ़ा हुआ मिलेगा, ताकि जितना भी है उसको पकड़ के लाया जा सके, इसलिए टीआईबीसी या ट्रांसफेरिन का लेवल बढ़ा हुआ रहेगा, ये चीज हो जाएगी। सीरम आयरन का लेवल गिरा हुआ होगा ही, और इसके बावजूद भी अगर नहीं पूरी चीजें हो पा रही हैं तो अब हीमोग्लोबिन का लेवल भी गिरा हुआ मिलने लगेगा। तो इसका मतलब यह है कि ये पूरा का पूरा अब आयरन की डिफिशियंसी हमें हीमोग्लोबिन के गिरे हुए लेवल से पता चलेगी। तो हीमोग्लोबिन का लेवल देख लें, या हीमोग्लोबिन का लेवल अगर बहुत अच्छे तरीके से पता नहीं चल पा रहा तो हम क्या करेंगे, जो मैंने अभी आपको बताया, लैब इन्वेस्टिगेशन में तीन चीजों पर फोकस करेंगे। किन किन चीजों पर? सीरम आयरन का लेवल कितना है, फेरस Fe2+ का लेवल कितना है, सीरम में आयरन का लेवल कितना है, वो गिरा हुआ होगा। क्यों? क्योंकि एब्जॉर्प्शन ही नहीं हो पा रहा, आयरन की डिफिशियंसी है, इसलिए उसका लेवल गिरा हुआ होगा। लैब इन्वेस्टिगेशन में पता चल जाएगा आयरन का लेवल गिरा हुआ है, लेकिन आयरन को बांधने वाले टीआईबीसी का लेवल बढ़ा हुआ होगा। इतना ही नहीं, सीरम फेरिटिन का लेवल, सीरम फेरिटिन का लेवल या यूं कह लें कि जो फेरिटिन जो स्टोरेज फॉर्म है वो भी गिरा हुआ होगा। तो सीरम आयरन ये गिरा हुआ है, लेकिन उसको बांधने की पूरी कोशिश की जा रही है, ये पता चल गया, और सीरम फेरिटिन का लेवल गिरा हुआ होगा। तो इस तरीके से हमें समझ में आ गया कि आयरन का स्टोरेज फॉर्म नहीं है, एब्जॉर्प्शन भी नहीं हो पा रहा, इसके कारण आयरन की डिफिशियंसी है। इसके साथ ही साथ आरबीसी के इंडिसेस की बात करेंगे तो इसमें हम आ, समझने की कोशिश करेंगे कि आरबीसी का काउंट कितना है। तो जाहिर सी बात है आरबीसी का count, haemoglobin, packed cell volume, mean corpuscular volume, RDW, RDW का लेवल और स्मीयर, इन सभी को बना करके देखने की कोशिश की जाएगी कि आ, ये मामला आयरन डिफिशियंसी का ही है। तो आयरन डिफिशियंसी के बारे में तो हम आगे डिस्कस किए ही हैं, थोड़ा सा फंडामेंटल याद कर लेते हैं कि इन सारी वैल्यूज को जो आरबीसी से रिलेटेड जो इंडिसेस हैं उनकी वैल्यू को याद कैसे किया जाएगा उसको देख लेते हैं। सबसे पहले आरबीसी का काउंट कितना होता है उसको देखें तो आरबीसी का काउंट उसको जानने से पहले, आरबीसी के काउंट को जानने से पहले हीमोग्लोबिन के लेवल को देख लेते हैं। हीमोग्लोबिन आमतौर पर एक इंडियन में 9 ग्राम पर डेसीलीटर के आसपास होता है। आरबीसी का काउंट कितना होता है आ, उसको जानने से पहले हीमोग्लोबिन का काउंट कितना होता है वो पता कर लें। 9 ग्राम पर डेसीलीटर एक एवरेज वैल्यू याद करिए, इसका वन बाई थर्ड कर दीजिए तो आरबीसी का काउंट होता है। अभी मैं थ्री के मल्टीप्लीकेशन से सारी चीजें याद कराने की कोशिश करूंगा। तो हीमोग्लोबिन 9, उसका वन बाई थर्ड आरबीसी काउंट और पैक सेल वॉल्यूम को याद करना है तो इसमें याद करिएगा पीएम से याद करिएगा, पी पहले एम बाद में। तो पीसीवी को याद करने के लिए यहां पर पैक सेल वॉल्यूम के लिए नाइन इंटू थ्री कर दीजिए और एमसीवी के लिए मीन कार्पस्कुलर वॉल्यूम के लिए 27 जो इसकी वैल्यू आएगी उसमें 3 फिर मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो 9 में 3 ये ये फिर 3 ये आ गया। तो आमतौर पर मीन कार्पस्कुलर वॉल्यूम 78 से 98 के आसपास तक होता है, ये वैल्यू हम जानते हैं। तो देखिए इसके टच में आ गया ना एमसीवी, के टच में ये वैल्यू आ गई। ये 90, 78 से 98 के आसपास होता है। अगर इसकी वैल्यू गिरने लगे, कितना 40 से कम हो जाए तो फिर दिक्कत होता है। मीन कार्पस्कुलर वॉल्यूम 40 से कम हो जाए या फिर 112 से ज्यादा हो जाए तो फिर दिक्कत होती है। तो ये एमसीवी के बारे में पता चला है। आरडीडब्ल्यू के बारे में मैंने आपको पहले ही बता रखा है, उसी चीज को एक बार फिर से बता रहा हूं कि आरडीडब्ल्यू जिसे red blood cell distribution width कहते हैं, अपने नाम से ही स्पष्ट हो जाता है कि यह एक्चुअल में आरबीसी के साइज में वेरिएशंस की जानकारी देता है। आरडीडब्ल्यू एमसीवी के भीतर, यानी आरबीसी का जो साइज मीन कार्पस्कुलर वॉल्यूम में कितना वेरिएशन है उसके बारे में जानकारी देता है। अगर ज्यादा वेरिएशन है तो हायर आरडीडब्ल्यू मिलेगा, यानी ज्यादा वेरिएशन है। इसके बारे में चर्चा हो चुका है, इसलिए मैं इसको जल्दी जल्दी आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं। या छोटे आरबीसी लेकर आरबीसी से लेकर बड़े आरबीसी तक में कितना वेरिएशंस मिल रहा है उसकी जानकारी देता है, यानी मीन कार्पस्कुलर वॉल्यूम इसका कम होगा और बड़े साइज में मीन कार्पस्कुलर वॉल्यूम ज्यादा होगा, और कितना फ्लक्चुएशन है इस वैल्यू के बारे में आरडीडब्ल्यू जानकारी देता है। ध्यान रखिएगा, छोटा साइज है, अपने आप में ही ये कंफर्म कर दे रहा है कि ये माइक्रोसिटिक हो सकता है। बात समझ रहे हैं? तो माइक्रोसिटिक है, माइक्रोसिटिक है यानी आरडीडब्ल्यू ऐसे मामलों में ज्यादा आएगा। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि माइक्रोसिटिक पिक्चर अगर मिल रहा है तो आप सिर्फ आयरन डिफिशियंसी के बारे में नहीं सोचेंगे, बल्कि थैलासीमिया माइनर के बारे में भी सोचेंगे। बात समझ रहे हैं? छोटे साइज का आरबीसी अगर आपको मिल रहा है तो आयरन डिफिशियंसी तो हो ही सकता है, थैलेसीमिया माइनर भी हो सकता है। तो इसको डिफरेंशिएट करने के लिए आरडीडब्ल्यू हमारी मदद करता है। एक्चुअल में क्या होता है कि जब आयरन डिफिशियंसी होती है तो आरबीसी का साइज छोटा रहता है। इतना ही नहीं, उस समय ब्लड में ही रेटिकुलोसाइट पहुंचने लगते हैं। बड़े साइज के आरबीसी नहीं बल्कि बड़े साइज के रेटिकुलोसाइट्स पहुंचने लगते हैं। इसलिए आयरन डिफिशियंसी वाले मामलों में आरडीडब्ल्यू राइज की राइज वैल्यू मिलती है, बढ़ी हुई वैल्यू मिलती है। जबकि थैलासीमिया माइनर में छोटे साइज का आरबीसी है और आरडीडब्ल्यू नॉर्मल लेवल का मिलेगा। बात समझ पा रहे हैं? थैलासीमिया माइनर में या थैलासीमिया ट्रेट में क्या होता है, छोटे साइज के होंगे, वेरिएशंस तो होगा लेकिन नैरो रेंज में होता है, इसलिए छोटे साइज का है लेकिन आरडीडब्ल्यू लगभग नॉर्मल जैसा दिख रहा है या उसकी वैल्यू ज्यादा बढ़ी हुई नहीं है तो थैलासीमिया माइनर। लेकिन छोटे साइज का है और आरडीडब्ल्यू बढ़ा हुआ यानी आयरन डिफिशियंसी एनीमिया का मामला है। इस तरीके से हम इसके बारे में अंतर कर पाते हैं। कई बार कुछ क्वेश्चंस होते हैं जो बड़े ही टिपिकल से होते हैं। अभी हमने जो एक नॉर्मल बात किया कि एक एवरेज इंडियन में हीमोग्लोबिन 9 ग्राम पर डेसीलीटर के आसपास होता है और इसमें आरबीसी का काउंट लगभग 3 मिलियन के आसपास होता है। बात समझ रहे हैं? ये जो हिंट हमने आपको दिया है इस पर बेस्ड कई सारे क्वेश्चन लग सकते हैं। मान लीजिए हीमोग्लोबिन कितना है, 9 ग्राम पर डेसीलीटर एक एवरेज इंडियन की वैल्यू है। आरबीसी काउंट एक एवरेज इंडियन में इतनी वैल्यू पर आरबीसी कितना होता है, 3 मिलियन के आसपास होना चाहिए। लेकिन अगर मान लीजिए हमारे पास वैल्यू मिल रही है 2.1 मिलियन की, कितनी, 2.1 मिलियन की मिल रही है, तो निश्चित तौर पर 3 नहीं हो पा रहा है। हीमोग्लोबिन इतना होने के बावजूद जो हमने सोचा उतना आरबीसी नहीं मिल पा रहा है, इसका मतलब हीमोलिसिस हुआ है। इतना ही नहीं, आपने हीमोग्लोबिन 9 ग्राम पर डेसीलीटर पर 3 मिलियन, केवल 3 मिलियन आपने सोच रखा है कि इस हीमोग्लोबिन को समाने के लिए, इस हीमोग्लोबिन को रखने के लिए 3 मिलियन आरबीसी होने चाहिए। लेकिन अगर आरबीसी की संख्या इस हीमोग्लोबिन के लिए 4 मिलियन हो जाए, बात समझ रहे हैं, आपने कितना सोच रखा है, एवरेज इसके लिए 3 मिलियन होने चाहिए अगर ये इसमें अगर मेंटेन्ड है तो। लेकिन 9 पर अगर ये कम मिल रहा है, इट मीन्स सेल्स कम हो गई हैं, जाहिर सी बात है हीमोलिसिस हुआ है। अगर इतने को समाने के लिए 3 मिलियन चाहिए, अगर 4 मिलियन आवश्यकता से कहीं ज्यादा प्रेजेंट है, जाहिर सी बात है ये हीमोग्लोबिन में जो आयरन का डिस्ट्रीब्यूशन है वो कम कम हो पा रहा है। जाहिर सी बात है ये हाइपोक्रोमिक स्टेट है, हाइपोक्रोमेशिया का स्टेट है। तो इस तरीके से आयरन की कमी का कारण क्या है उसको हम लोगों ने समझा। या तो हीमोलिसिस ज्यादा हो रहा है जैसा कि कोई ब्लड लॉस के मामलों में होता है, तो फिर आयरन की कमी हो सकती है। एक कारण यह भी हमने अभी बताया कि डाइट में कम मिल रहा है, तो उसका भी हम अनुमान लगा सकते हैं। मैंने आपको बताया डाइट में अगर कमी होगी तो कैसे पता चलेगा। एब्जॉर्प्शन कम होगा तो भी हम पता लगा सकते हैं, सिलियक स्प्रू या जिंक डिफिशियंसी के मामलों में जहां पर प्रॉपर एब्जॉर्प्शन नहीं हो पाता है। फिर कई बार ऐसा होता है कि रिक्वायरमेंट बढ़ जाती है, जैसे प्रेगनेंसी या लैक्टेशन के समय। ब्लड लॉस का तो मैंने आपको बता ही दिया। हीमोग्लोबिन्यूरिया यानी ये यूरिन के रूप में, यूरिन में ये निकल करके आ रहा है। फिर आयरन का सिक्वेस्ट्रेशन जो पल्मोनरी हीमोसिडरोसिस जैसे मामलों या फिर इडियोपैथिक भी मामले हो सकते हैं। कुल मिलाकर के आयरन की कमी है, और अगर आयरन की कमी है तो इसे फुलफिल करने के लिए क्या करना होगा, treatment करना होगा। सवाल यह भी है कि treatment के ऑप्शंस हमारे पास क्या क्या अवेलेबल है। क्या ओरल रूट से देना ठीक होगा या फिर पैरेंटल रूट से देना ठीक होगा? तो ध्यान रखिएगा, ओरल रूट से या पैरेंटल रूट से जब देते हैं तो दोनों से ही इक्वल एफिशिएंसी मिलती है, लेकिन लोग कई बार पेरेंटल रूट्स को ज्यादा प्रीफर करते हैं क्योंकि ओरल रूट से दिए जाने पर गैस्ट्राइटिस या फिर ब्लैक कलर्ड स्टूल जैसे समस्याएं लेकर के पेशेंट्स आते हैं, इसीलिए पैरेंट्रल जब ज्यादा दिक्कत हो तो फिर पैरेंट्रल दिया जाता है। हालांकि ओरल रूट इक्वली सफिशिएंट है, लेकिन गैस्ट्राइटिस के कुछ मामले होते हैं या फिर ब्लैक कलर्ड स्टूल, पेशेंट कहेंगे कि लैट्रिन का कलर काला हो गया, इस तरीके की समस्या लेकर के आते हैं। खैर, अब ओरल रूट से दिए जाने वाले ये जो समस्याएं हैं गैस्ट्राइटिस की, ये जो मेजर कॉम्प्लिकेशन था इसको ठीक कर लिया गया है। तमाम ऐसे कंपोजिशन बनाए गए, जैसे पहले ये समस्या फेरस सल्फेट के साथ था, लेकिन अब फेरस फ्यूमरेट या फिर फेरस मैलेट करके ये तमाम कंपोजिशन बना लिए गए, और भी कई सारे कंपोजिशन हैं। तो पुराने समय में जब फेरस सल्फेट के रूप में ये आता था तो ज्यादा गैस्ट्राइटिस कराता था। अब फेरस फ्यूमरेट या फेरस मैलेट करके इसके कंपोजिशन आ रहे हैं, जिनके साथ यह समस्या कम होती है। गैस्ट्राइटिस की समस्या कम कम क्यों होती? क्योंकि इस फार्मूलेशन में आयरन का कंसंट्रेशन कम है। क्या है? आयरन का कंसंट्रेशन कम है, इस वजह से लेस साइड इफेक्ट है। इसीलिए अगर मान लीजिए आयरन की डिफिशियंसी ज्यादा है और आप ओरल रूट से देना चाहते हैं तो फेरस फ्यूमरेट या फेरस मैलेट के रूप में जो कंसंट्रेशन है वो आयरन का कम है, तो उसके डोज को हम उसी हमको उसी के हिसाब से बढ़ाना पड़ेगा। इसके अलावा चलिए अब बात करते हैं पारेंट्रल रूट से या पैरेंट्रल जो रूट्स हैं जिसको जिसमें आईवी आयरन डेक्स्ट्रन या फिर आयरन सुक्रोज जैसे फार्मुलेशंस में इसको अवेलेबल किया गया है, उस फॉर्म में दिया जाता है। करंटली आयरन सुक्रोज ज्यादा प्रेफर किया जाता है। अच्छी बात यह होती है कि इसमें गैस्ट्राइटिस जैसी कोई दिक्कतें नहीं है और आराम से आप आईवी रूट से दे सकते हैं। यहां तक कि जितनी डोज की रिक्वायरमेंट है, आपने ऑप्स में पढ़ा होगा, कई सारे फार्मूले होते हैं जो रिक्वायर्ड आयरन की कमी को के कैलकुलेशन के बारे में जानकारी देते हैं, तो उससे हम कैलकुलेट कर लेते हैं और जो भी आयरन की कमी है उसको हम दो तीन दिनों तक बहुत एक्टिवली मैनेज करके पूरा कर सकते हैं। आईवी रूट से हम दे सकते हैं। हम चाहें तो ज़्यादा कमी है तो उसको हम जल्दी से जल्दी इस तरीके से पूरा कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा कि ऐसे मामलों में कई बार क्लासिकल कुछ रिएक्शंस पेशेंट्स में देखे गए हैं, जैसे चेस्ट हैवीनेस या चेस्ट डिस्कम्फर्ट जैसे मामलों के साथ पेशेंट कह सकते हैं। तो वैसे तो कुछ ज़्यादा आईवी रूट से देने पर कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कुछ मामलों में चेस्ट हैवीनेस या चेस्ट डिस्कम्फर्ट के साथ पेशेंट प्रेजेंट कर सकते हैं। हम बात कर रहे हैं IRONDEFICIENCYANEMIA की। हमने ये भी आपको बताया है कि IRONDEFICIENCYANEMIA के मामलों में हमें आरडीडब्ल्यू माइक्रोसिटिक होगा। माइक्रोसिटिक पिक्चर थैलासीमिया माइनर में भी मिलता है, इसलिए हमें माइक्रोसिटिक अगर पिक्चर मिल रहा है तो हमें थैलासीमिया माइनर के बारे में भी सोचना होगा। थैलासीमिया माइनर या थैलासीमिया ट्रेट जैसे मामलों में माइक्रोसिटिक लेकिन आरडीडब्ल्यू से हम इसे डिफरेंशिएट कर पाते हैं। इसी तरीके से सिडरोब्लास्टिक एनीमिया के मामलों में भी हमें डिफरेंशियल diagnosis iron deficiency का एक ये भी बनता है। तो थैलासीमिया ट्रेट, थैलासीमिया माइनर या सिडरोब्लास्टिक एनीमिया, इनके बीच में हमें डिफरेंशियल diagnosis बनाने की जरूरत होती है। ध्यान रखना है प्रोग्नोसिस इसका बहुत अच्छा होता है, बहुत ही बढ़िया रिस्पॉन्स होता है। इसकी बात यह है कि हमें कारण बस पता होना चाहिए आयरन की डिफिशियंसी क्यों हो रही है, मेनोरेजिया की वजह से हो रही है, वार्म इन्फेस्टेशन की वजह से हो रही है या पुअर न्यूट्रिशन की वजह से हो रही है। जो भी कॉज हैं उसको हम प्रॉपरली अगर ट्रीट कर देते हैं और जो न्यूट्रिशनल कमी है अगर उसको मेंटेन कर दें तो कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा, पेशेंट को अच्छे तरीके से हम ट्रीट कर सकते हैं।